इससे पहले जो हमने पढ़ा है लेक्चर नंबर वन में हमने पढ़ा था वर्क के बारे में। वर्क क्या होता है, वर्क की डेफिनेशन हमने पढ़ी, और वर्क कांस्टेंट फोर्स के कारण, वेरी-, वेरिएबल फोर्स के कारण वर्क हम कैसे निकालते हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम उसी वर्क को अलग-अलग फॉर्म में निकालेंगे। वर्क डन बाय एमजी हमने लास्ट क्लास में निकाल दिया था। आज हम वर्क डन बाय टेंशन निकालेंगे, work done by normal reaction निकालेंगे, वर्क डन बाय फ्रिक्शन निकालेंगे। ये सारी चीजें आज हम कर रहे होंगे, ठीक है बच्चों। साथ साथ में एंड में हम वर्क एनर्जी थ्योरम के बारे में भी पढ़ेंगे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है। सो स्टार्ट में हम पढ़ेंगे work by tension, then work by normal reaction, and third में हम जाएँगे वर्क एनर्जी थ्योरम के ऊपर। सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो मैं लास्ट क्लास में आपको बोल रहा था कि इसके बिना यही है जो हर चैप्टर में यूज होगा, आने वाले हर चैप्टर में वर्क एनर्जी थ्योरम जो है वो हम यूज कर रहे होंगे, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट इक्वेशन ऑफ मोशन था, इक्वेशन ऑफ मोशन आप लोगों ने पढ़ा है, v is equal to u plus a t, s is equal to u t plus half a t square। जितना इंपॉर्टेंट इक्वेशन ऑफ मोशन था उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्क एनर्जी थ्योरम है। इक्वेशन ऑफ मोशन सिर्फ और सिर्फ तभी लगता है जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट होता है, लेकिन जब एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं होता वहाँ पे वर्क एनर्जी थ्योरम लगता है। तो वर्क एनर्जी थ्योरम का स्कोप जो है वो काफी ज्यादा है, काफी जगह आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। रिकैप देना चाहूँगा थोड़ा सा, लास्ट क्लास में हमने जो पढ़ा था, work is equal to force vector dot displacement vector, ये हमने पढ़ा था बच्चा, ठीक है। Work is equal to integration of F vector dot D S vector, ये भी हमने पढ़ा था, राइट। ये दोनों चीजों के बेसिस पे हमने वर्क निकाला था। एक वर्क मैंने आपको बताया था एमजी का, जो कि इंपॉर्टेंट है। एम मास नीचे आएगा एच हाइट पे तो वर्क डन होगा plus M G H. Mass M mass ऊपर जाएगा एच हाइट पे तो वर्क होगा माइनस एम जी एच, राइट। अगर किसी भी रैंडम पाथ से वो नीचे आता है, एच हाइट नीचे ही आता है, तो वर्क डन बाय एम जी हमेशा ही प्लस एम जी एच होगा। वर्क डन बाय एम जी सिर्फ और सिर्फ हाइट के ऊपर डिपेंड करेगा, वर्क कभी भी कभी भी वो डिस्टेंस के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। कितना डिस्टेंस मूव किया है डज not matter, कितना हाइट नीचे आया है सिर्फ और सिर्फ वही चीज मैटर करेगी, ठीक है। ओके बच्चों, वेरी नाइस। देखते हैं आज हम क्या करने वाले हैं बच्चा। Work done in graph, graph में वर्क कैसे निकालते हैं। मान लीजिए हमें दिया हुआ है ये और ये, ठीक है, ये है आपका डिस्प्लेसमेंट, ये है आपका फोर्स, ठीक है। फोर्स वर्सेस डिस्प्लेसमेंट ग्राफ आपको कुछ दिया हुआ है, मैं आपको निकाल के दिखाता हूं। ये ग्राफ जो है ये कुछ इस तरह से मान लीजिए दिया हुआ है, ठीक है। फोर्स पहले बढ़ता है, मैक्सिमम जाता है, कम होता है, जीरो आता है, फोर्स नेगेटिव जाता है और फिर जीरो हो जाता है। ये आपको पता लग रहा है डिस्प्लेसमेंट के साथ। लेकिन मेरे को यहां पे क्या करना है, मेरे को यहां पे निकालना है वर्क। कैसे निकाला जाए वर्क, ध्यान से देखिए। हम्म, वर्क होता है integration of F vector dot D S vector, right. Integration जब हमने पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था कि इंटीग्रेशन का एक्चुअली मतलब क्या होता है। इंटीग्रेशन का एक्चुअल मतलब जो है वो होता है एरिया अंडर द ग्राफ। तो आप वर्क यहां पे लिख सकते हैं बच्चा, work is equal to area under, area under force displacement graph. Area under force displacement graph, ये हो जाएगा आपका वर्क, ठीक है बच्चा। एरिया अंडर द ग्राफ, इसके अंदर एरिया कैसे निकालेंगे, बहुत ही सिंपल है। अगर पॉजिटिव एरिया होगा तो वर्क पॉजिटिव हो जाएगा। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था तीन टाइप का वर्क होता है, positive, negative, zero. Positive work जब एरिया ऊपर होगा, जब एरिया नीचे होगा तो वर्क नेगेटिव हो जाएगा।
ठीक है, तो positive work, negative work, zero work, तीन टाइप के वर्क्स होते हैं। अगर ऊपर है एरिया तो पॉजिटिव वर्क होगा, अगर नीचे है एरिया तो नेगेटिव वर्क होगा, और जीरो वर्क तो आपको पता ही है कब होता है। ठीक है, इसी के ऊपर हमारे पास एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को जल्दी से करके दिखाइए। इससे भी पहले मैं आपको एक और क्वेश्चन करवाना चाहूंगा। ये क्वेश्चन करिए बच्चा। एक मिनट का समय आपके पास है बच्चा, जल्दी से आंसर कमेंट्स में लिखिए। सिर्फ और सिर्फ आपको निकालना है area x equal to zero से लेके x equal to eight तक क्या एरिया आएगा। ऊपर पॉजिटिव है, नीचे नेगेटिव है, तो ये एरिया ऊपर वाला मान लेते हैं ए वन है, एट तक निकालना है। ये एरिया मान लेते हैं ए टू है। Area A one trapeze triangle का area half into base into height, height कितनी है थर्टी, तो ये हो जाएगा two fifteen and fifteen five ज़ा seventy five joules. Seventy five joules of work जो है वो किया है किसने, ऊपर वाले फोर्स ने। A two area, A two area कितना है, ट्रेपेजियम का एरिया, ट्रेपेजियम का एरिया होता है half sum of parallel sides. Parallel side ये है और ये है, ये पैरेलल साइड सिर्फ वन की है और ये कितनी है, आठ में से पांच गए तीन, three plus one into height, ये हाइट कितनी है टेन, टू फाइव, ये हो जाएगा twenty joules, right. Total work हमें निकालना है जीरो से लेके एट तक। ऊपर वाला वर्क पॉजिटिव है, नीचे वाला वर्क नेगेटिव है, तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी, ये हो जाएगा fifty five joules. That's it, right everyone. इस तरह से हम वर्क निकालते हैं।
नेक्स्ट, एक फोर्स आपको दिया हुआ है minus x I cap plus Y J cap. ये फोर्स की डायरेक्शन कैसी है? कुछ ऐसी है, because x में माइनस है, वाई में पॉजिटिव है, तो ये कुछ इस टाइप से आपको दिया हुआ है। एक पार्टिकल वन कॉमा जीरो से जीरो कॉमा वन जाता है, आपको निकालना है कि इसमें कितना टोटल वर्क हुआ होगा। Minus x I cap plus Y J cap. आपको याद होगा वर्क, ये वेरिएबल फोर्स है या कांस्टेंट है, एक्स के ऊपर और वाई के ऊपर डिपेंडेंट है, तो ये एक वेरिएबल फोर्स है, ठीक है। तो वर्क हो जाएगा integration of F x into D x plus integration of F Y into D Y. F x कितना है? X D x minus x D x plus F Y क्या है? Y D Y. कहां से कहां तक एक्स वेरी कर रहा है? वन से जीरो, एक्स वेरी कर रहा है वन से जीरो, वाई वेरी कर रहा है एक्स इज यहां से यहां तक, यहां से यहां तक वन से जीरो जा रहा है और वाई जीरो से वन जा रहा है, वाई जीरो से वन जाएगा, that's it, ठीक है। कई लोगों ने इसमें मिस्टेक की होगी कि आपने इसका एरिया निकाल दिया होगा, वो गलत है बच्चा, क्योंकि area, area under F S graph है, F S graph, force versus X graph. यहां पे फोर्स वर्सेस एक्स दिया था तब आपने एरिया निकाला तो आंसर आया, यहां पे वाई वर्सेस एक्स ग्राफ दिया है, ये फोर्स वर्सेस एक्स नहीं है, तो इसका एरिया आपको वर्क नहीं देगा, ठीक है। माइनस एक्स डी एक्स हो जाएगा x square by two, zero से one plus y square by two, zero से वन, ठीक है। यहां से आएगा minus upper limit zero minus lower limit one by two plus upper limit one by two minus lower limit zero, ठीक है। यह आ जाएगा one by two plus one by two, यह आ जाएगा वन जूल्स। वन जूल्स आपका आंसर हो जाएगा, सी is your answer.
राइट बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन, ध्यान से देखिए। A person pushes a block, a box on the rough horizontal platform. He applies a force of 200 Newton over a distance of 15 meter. Thereafter, he gets progressively tired and his applied force reduces linearly with a distance of 100, uh, with a distance to 100 Newton, right? Total distance through which the block has moved is 30 meters. देखिए बच्चों, इस टाइप के क्वेश्चंस आप ग्राफ से करोगे तो आपको बहुत आसानी होगी, क्योंकि उन्होंने क्या बोला कि फोर्स वर्सेस डिस्टेंस के बीच में आपको ग्राफ दिया हुआ है। पहले 15 मीटर तक वो 200 न्यूटन फोर्स लगा, 200 न्यूटन फोर्स लगा पहले 15 मीटर तक। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये फोर्स कम होना शुरू हुआ और ये कम होते होते 200 से 100 हो गया टिल 30 मीटर्स। पहले ये 200 न्यूटन था और 200 से अभी ये हो चुका है 100 न्यूटन, राइट। ये इसका ग्राफ बनेगा। ये दिया नहीं हुआ, ये हमें खुद बनाना है। उन्होंने बोला लीनियरली ये कम होता रहेगा टिल 100।
Total distance 30 metre move किया है। What is the work done by the person during the whole moment? कितना वर्क टोटल किया होगा बच्चा? अगर आप इसको इंटीग्रेशन से करने जाओगे तो ये बहुत लेंदी पड़ेगा, इसलिए हमने इसका ग्राफ बना लिया। ग्राफ के अंडर का एरिया निकालना है। Once you get the area you will get the answer. जल्दी से इसका एरिया निकालिए बच्चा, एक मिनट है आपके पास। कितना एरिया इसका होगा? Area A one, A one rectangle है तो एरिया ए वन हो जाएगा 15 into 200 plus second area, second area है half, work is equal to 15 into 200 plus half into sum of parallel sides 200 plus 100 into this one which is again 15। ठीक है, यहां पे आ जाएगा 3000 प्लस 2250, ये हो जाएगा 5250। डी आंसर हो जाएगा 5250। सिर्फ एरिया आपको निकालना आना चाहिए। एरिया में आपको एरिया ऑफ ट्रेपीजियम होता है half sum of parallel sides into height. जल्दी से नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन। सो अभी तक हम वर्क निकालना सीख चुके हैं, चाहे वो कांस्टेंट फोर्स हो चाहे वो वेरिएबल फोर्स हो। वर्क डन बाय वेट मैंने आपको लास्ट क्लास में समझा दिया था, फिर से मैं आपको लास्ट बार बता देता हूं क्योंकि इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
या तो आप नीचे आएँगे या फिर आप ऊपर जाएँगे। एम मास एच हाइट से नीचे आ रहा है, एम मास एच हाइट ऊपर जा रहा है। नीचे आएगा तो एम जी भी नीचे है, यहाँ पे एम जी नीचे है लेकिन ये ऊपर जा रहा है, राइट। दोनों केसेस में वर्क, इस केस में work M G H positive में because ये नीचे आ रहा है, एम जी की डायरेक्शन में आ रहा है। इस केस में वर्क मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था माइनस एम जी एच हो जाएगा because ये ऊपर जा रहा है। Plus M G H minus M G H, right. M देख लेना, बड़ा लेना है छोटा लेना है, कोई खास फर्क नहीं पड़ता, जस्ट अ सिंबल। इसके साथ मैंने आपको यह भी बताया था कि अगर ये किसी इस रास्ते से नीचे आए, कोई भी रैंडम रास्ते से अगर ये नीचे आए एच हाइट, तो भी वर्क डन बाय एम जी जो है वो प्लस एम जी एच ही होगा, right. Work done by M G किस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि एम जी की डायरेक्शन में उसने कितने, कित, कितना मूव किया है। नीचे क्या है एम जी, एम जी की डायरेक्शन में उसने कितना मूव किया है एच, यहाँ पे एम जी की डायरेक्शन में कितना मूव किया है एच किया है, ठीक है। वर्क हमेशा, वर्क हमेशा इस बात पे डिपेंड करता है कि फोर्स की डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है। ऑलवेज रिमेंबर, फोर्स यहाँ पे क्या है एम जी, एम जी की डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो ही चीज मैटर करती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक बीकर है हमारे पास, ठीक है। ये बीकर का रेडियस आपको दिया हुआ है आर, ठीक है। यहाँ से एक बॉडी यहाँ से ऊपर मूव कर जाती है और यहाँ तक पहुँच जाती है, ठीक है, टॉप मोस्ट पॉइंट तक पहुँच जाती है। टॉप मोस्ट पॉइंट जो है वो ऑब्वियसली कुछ ऐसा है। ऐसे क्यों पहुँच जाती है? क्योंकि आपने फोर्स लगाया।
इसके ऊपर आपने एफ फोर्स लगाया, ये फोर्स कॉन्स्टेंटली लग रहा है, यहाँ पे भी ये लग रहा है, तो ये फोर्स के कारण ये ऊपर मूव कर गया। ठीक है बच्चों, समझ में आया? ये फोर्स के कारण ये ऊपर मूव कर गया। मेरे को निकालना है इस केस में दो चीजें कि वर्क डन बाय एमजी कितना है, एम मास था इसका, और वर्क डन बाय फोर्स कितना है। वर्क डन बाय एमजी कितना है और वर्क डन बाय फोर्स कितना है, ये दो चीजें हमें यहाँ पे निकालनी है। देखिए वर्क डन बाय एमजी हमेशा इस बात पे डिपेंड करता है सबसे पहले कि वो पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। एमजी का वर्क पॉजिटिव तब होता है जब बॉडी नीचे आती है। यहाँ पे बॉडी कहाँ जा रही है? ऊपर। ऊपर जा रही है तो क्या होगा? नेगेटिव होगा। ठीक है, दूसरी बात, एमजी की डायरेक्शन में ये कितना ऊपर गया है। एमजी तो यहाँ पे नीचे लग रहा है, हमेशा ही नीचे लगता है। यहाँ से यहाँ तक ये एमजी की दिशा, एमजी की दिशा ये है, इस दिशा में यहाँ से यहाँ ये कितना ऊपर गया होगा? इतना ऊपर गया है, और ये डिस्टेंस कितना है? आर। तो एमजी का वर्क जो हो जाएगा वो पहले तो माइनस होगा क्योंकि ये ऊपर जा रहा है। एमजी फोर्स, एमजी की दिशा में यहाँ से यहाँ तक कितना मूव किया है? आर मूव किया है, तो इसका आंसर हो जाएगा एमजी इंटू आर. ठीक है, दूसरा में निकालना है work done by, work done by force क्या होगा। देखिए जिस तरफ फोर्स लगा है क्या ये उसी तरफ जा रहा है? बिल्कुल उसी तरफ जा रहा है। इस फोर्स की दिशा में ये कितना मूव किया, यहाँ से यहाँ तक फोर्स की दिशा हॉरिजॉन्टल है, तो पहले ये यहाँ था, अब फाइनली ये यहाँ है, यहाँ से यहाँ ये कितना मूव किया, ये यहाँ से यहाँ भी आर मूव किया, तो ये हो जाएगा plus force into R, plus force into R. ठीक है, तो एमजी की दिशा में ये मूव किया माइनस एमजीआर। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि वर्क जो होता है वो हमेशा फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है। ये डिस्प्लेसमेंट क्या है? This is the displacement in the direction of force, displacement in the direction of force. Force की डायरेक्शन में कितना डिस्प्लेसमेंट है वो हमें यहाँ पे लेना होता है। ठीक है, कूल एवरीवन। तो इस फोर्स की डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट आर हुआ है, इसकी डायरेक्शन में ये आर हुआ है, तो ये दोनों चीजें याद रखिएगा, ठीक है। इसी के ऊपर एक क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन करके दिखाइए। पहले इसको नोट कर लीजिए। क्वेश्चन बच्चा, क्वेश्चन क्या है? ये एक पार्टिकल था, एक बॉब था जो यहाँ पे हैंग कर रहा था। आपने इसके ऊपर फोर्स लगा दिया, कांस्टेंट फोर्स, जिसके कारण ये यहाँ से यहाँ पहुँच गया। और ये किस तरह से पहुँचा है? इस तरह से ये ऊपर गया है, ठीक है। ये डिस्टेंस एल है बच्चों, यहाँ से यहाँ ये डिस्टेंस भी कितना है, ये भी एल है, ये भी एल है, ठीक है। यहाँ से यहाँ ये गया है, आपको निकालना है work done by F force कितना है, यहाँ से यहाँ तक एफ ने कितना वर्क किया होगा। चलो मैं दो चीजें आपको देता हूँ, वर्क डन बाय एफ भी निकालिए और वर्क डन बाय एम जी भी निकालिए। वेट ने कितना, कितना वर्क किया होगा और फोर्स ने कितना वर्क किया होगा, दोनों चीजें निकालिए। देखिए बच्चों, Work done by force F, F जो है, एफ की दिशा में यहां से यहां तक ये कितना मूव किया है, इतना मूव किया होगा। ये एल है तो यहां से यहां तक ये हो जाएगा एल कोस थीटा। ये टोटल एल है, ये टोटल आपको एल दिया हुआ है, ये एल कोस थीटा है। ये बचा हुआ टर्म कितना हो जाएगा, एल में से एल कोस थीटा गया तो ये बचा होगा L minus L cos theta, L minus L cos theta, ठीक है। ये एल है, ये एल कोस थीटा, तो ये हो जाएगा एल साइन थीटा, एल का साइन थीटा। अब बताइए एफ की डायरेक्शन में यहां से यहां ये कितना मूव किया होगा। एफ की डायरेक्शन में जो ये डिस्टेंस मूव किया है वो है F into L sine theta, ठीक है। एमजी की डायरेक्शन में कितना मूव किया है बच्चा, एमजी की डायरेक्शन में होता है एमजीएच, कितना एच ये ऊपर गया होगा, यहां से यहां तक ये कितना हाइट ऊपर गया है, ये इतना हाइट ऊपर गया है, ये हाइट है क्या, ये हाइट ये रहा, तो ये हो जाएगा माइनस, ये प्लस है क्योंकि फोर्स के डायरेक्शन में गया है, यहां पे एमजी नीचे लग रहा है लेकिन ये ऊपर जाएगा तो माइनस एमजी इंटू एच, और एच की वैल्यू क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, बार बार ये क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट चैप्टर हम पढ़ेंगे वर्टिकल सर्कुलर मोशन, उसमें तो बहुत ही ज्यादा ये आएगा, तो आपको याद रखना है, this is extremely important, ठीक है। F into L sine theta, use हमने क्या किया है, यही यूज किया है। यहां पे फोर्स की डायरेक्शन में वो आर मूव किया था, यहां पे वो फोर्स की डायरेक्शन में एल साइन थीटा मूव किया है, that's it. और वर्क डन में एमजी हमेशा plus M G H minus M G H, नीचे आएगा तो प्लस एम जी एच, ऊपर जाएगा तो माइनस एम जी एच, ठीक है। नेक्स्ट बच्चा, नेक्स्ट हम पढ़ने जा रहे हैं work done by tension and work done by normal reaction. क्या होगा work done by tension and work done by normal reaction? देखिए यहां पे मान लीजिए एक लिफ्ट है बच्चों, ठीक है, या फिर मान लीजिए एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक है, इस ब्लॉक के पास यहाँ पे एक स्ट्रिंग भी है, ठीक है, और ये ब्लॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, ये दिया हुआ है कि ये ब्लॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है विद सम एक्सेलरेशन, और वो ऊपर की तरफ जो जा रहा है वो जी एक्सेलरेशन से जा रहा है, इट इज गिवन, ठीक है। इसका मास m है, ये भी दिया हुआ है। हमें बताना है यहाँ पे वर्क डन बाय टेंशन कितना होगा। वर्क डन बाय टेंशन की वैल्यू हमें निकालनी है बच्चों, ठीक है। ये पहला केस है। दूसरे केस में क्या हो रहा है, वही सेम ब्लॉक है, वही सेम स्ट्रिंग है, ठीक है, यहाँ पे ये नीचे आ रहा है जी एक्सेलरेशन से, ये भी एम मास है, ये भी एम मास है, दोनों ही एम मास है। जी से नहीं, जी बाई टू से मान लेते हैं, चलो ठीक है। यहाँ पे भी आपको निकालना है वर्क डन बाय टेंशन कितना होगा, ठीक है बच्चों। देखिए बच्चों, यहाँ पे ऊपर टेंशन है, नीचे एमजी है। टेंशन का वर्क निकालने के लिए हमें पहले मान लीजिए दोनों केसेस में एस मूव किया है, ठीक है, यहाँ पे भी ये नीचे मूव करेगा कुछ एस डिस्टेंस, यहाँ पे भी ये ऊपर मूव किया है एस डिस्टेंस। तो टेंशन का वर्क यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेंशन भी ऊपर है, एस भी ऊपर है, प्लस टी इंटू एस। यहाँ पे टेंशन ऊपर है, यहाँ पे टेंशन ऊपर है, डिस्प्लेसमेंट नीचे है, तो ये हो जाएगा plus T into S, यहां पे हो जाएगा माइनस टी इंटू एस, ठीक है। लेकिन टी क्या है, टी हमें नहीं पता है, टी हमें निकालना पड़ेगा। टी हम कहां से निकालेंगे, टी हम निकालेंगे न्यूटन्स लॉ से बच्चा, ठीक है। पहले न्यूटन्स लॉ लगाते हैं। अगर ये ऊपर जा रहा है तो आप लिखोगे net force upwards T minus M G, T minus M G, T minus M G is equal to M into A, A क्या है जी, तो यहां से T is equal to M G plus M A, ये हो जाएगा two M G. Tension two M G आ गया है बच्चा। अभी वर्क डन बाय टेंशन जो होगा वो हो जाएगा ऊपर टी इंटू ऊपर एस, टी जो ऊपर है वो है two M G into S जो ऊपर है वो है एस, तो two M G into S हो जाएगा, ठीक है। यहां पे फिर से वही, यहां पे ये नीचे आ रहा है तो नेट फोर्स नीचे की तरफ क्या होगा, M G minus T is equal to M A, right. यहां से अगर आप टी निकालोगे तो टी यहां से आएगा M G minus M A, और ए है जी बाई टू, तो ये हो जाएगा एम जी बाई टू। यहां पे टेंशन आएगा एम जी बाई टू और वर्क डन बाय टेंशन निकालोगे तो टेंशन लग रहा था ऊपर, ये आ रहा है नीचे, तो माइनस टी इंटू एस हो जाएगा, हो जाएगा माइनस टी था M G by two into S, S ही है, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। कहानी बहुत ही सिंपल है। अगर फोर्स की दिशा में मूव करेगा तो पॉजिटिव वर्क होगा, फोर्स के अपोजिट मूव करेगा तो नेगेटिव वर्क होगा, ठीक है बच्चों।
सो, इन दोनों केसेस में देखिए क्या हुआ, ऊपर जा रहा है, यहाँ पे टेंशन ऊपर है, ब्लॉक भी ऊपर जा रहा है तो पॉजिटिव वर्क होगा। टेंशन ऊपर है, ब्लॉक नीचे जा रहा है तो नेगेटिव वर्क होगा। जीरो वर्क भी कर सकता है टेंशन, कैसे? देखिए यहाँ पे ये ब्लॉक है, ठीक है, ये ब्लॉक यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है बच्चों, ये ब्लॉक इस तरह से मूव कर रहा है, ये ब्लॉक मूव कर रहा है इस तरह से, ठीक है। थोड़ी देर बाद क्या ये यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा ये कुछ देर बाद, ठीक है, यहाँ से यहाँ पहुँच जाएगा कुछ देर बाद, ठीक है बच्चों। इस पूरी सिचुएशन में टेंशन इस तरफ है और ये हमेशा इस तरफ मूव कर रहा है, टेंशन हमेशा डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है, तो यहाँ पे टेंशन अगर डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है तो इस केस में वर्क डन बाय टेंशन जो होगा वो जीरो होगा। ठीक है बच्चों, मैं आपको क्या बोलना चाह रहा था कि work done by tension positive भी हो सकता है, work done by tension negative भी हो सकता है, work done by tension zero भी हो सकता है। तीनों केसेस हमने जो है वो कर लिए हैं, ठीक है। ठीक है बच्चों, ये था work done by tension. Work done by tension कुछ भी हो सकता है। Similarly work done by normal reaction भी कुछ भी हो सकता है।
Similarly work done by normal reaction भी कुछ भी हो सकता है। यहां पे यहां पे और यहां पे, ठीक है, ये एम मास है, ये भी एम मास है, ये भी एम मास है, ठीक है, तीनों जगह एम मास दिया हुआ है। यहां पे ये ऊपर जा रहा है किसी एक्सेलरेशन कितने से, मान लीजिए आ, फिर से जी मान लेते हैं, ये नीचे आ रहा है फिर से मान लीजिए जी बाय टू से, और ये जो है ये फिर से यहां से यहां मूव कर रहा है, यहां से यहां मूव कर रहा है। कहीं पे भी ये मूव करे, कहीं पे भी ये मूव करे, ये नॉर्मल रिएक्शन एन है, ठीक है बच्चों। तीनों केसेस में हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन है कहीं ना कहीं। यहां पे नॉर्मल रिएक्शन ये रहा, यहां पे नॉर्मल रिएक्शन ये रहा, यहां पे नॉर्मल रिएक्शन ये रहा, राइट। नीचे mg है, नीचे mg है, यहां पे mg तो है ही, ठीक है। सो ध्यान से देखिए बच्चा, यहां पे पहले आप नॉर्मल रिएक्शन निकालोगे, ये ऊपर जा रहा है तो आप लिखोगे n minus M G is equals to M A, A दिया हुआ है g, तो यहां से n हो जाएगा टू एम जी, और work done by normal reaction जो यहां पे आएगा वो आएगा n into displacement S। S मान लीजिए कुछ गया होगा तो ये हो जाएगा two M G into S, ये हो जाएगा वर्क डन बाय डिस्प्लेसमेंट यहां पे, ठीक है बच्चों। दूसरे केस में ये नीचे जा रहा है तो आप लिखोगे M G minus N is equal to M A, A है जी बाई टू, तो एन हो जाएगा M G minus M A minus M G by two, जो कि आएगा एम जी बाई टू। यहां से वर्क जो आपका है, एन ऊपर है ये नीचे जा रहा है तो माइनस एन इंटू एस, ये आ जाएगा minus M G by two into S.
ये आ जाएगा minus M G by two into S. ठीक है बच्चों, यहाँ पे ये हमेशा नॉर्मल रिएक्शन हमेशा ही डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर है, तो work done by normal reaction यहाँ पे कितना आएगा बच्चा, जीरो आएगा। वेरी सिंपल, इस केस में answer would be equal to zero. ठीक है, सो जो जो हमने टेंशन के बारे में पढ़ा, टेंशन पॉजिटिव नेगेटिव जीरो हो सकती है, वैसे ही नॉर्मल रिएक्शन भी जो है वो भी पॉजिटिव नेगेटिव जीरो हो सकता है, यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव जीरो हो सकता है। ठीक है, ठीक है बच्चों, Hello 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 hello, ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन है बच्चा, ये क्वेश्चन होमवर्क है, ये होमवर्क चलो मैं कर देता हूं आपके लिए। वर्क डन बाय टेंशन हमें निकालना है, ऊपर टेंशन टी लग रहा है, जी बाई टू एक्सेलरेशन से ये ऊपर जा रहा है, नीचे ऑब्वियसली फाइव जी लग रहा होगा। हमें निकालना है दो सेकंड में ये कितना वर्क करेगा। Work done by tension in two seconds हमें बताना है कितना होगा। जल्दी से बच्चा बता दीजिए। यहां पे ये ऊपर जा रहा है, ये ऊपर जाएगा तो आप लिखोगे T minus T minus five G is equal to five A, right. T हो जाएगा five G plus five A जो है वो है जी बाई टू, राइट। तो ये हो जाएगा five G fifty, fifty by two twenty five, seventy five newton ऊपर फोर्स लग रहा होगा, ठीक है। दो सेकंड में ये कितना मूव कर लेगा, U T plus half A T square से हम निकाल लेंगे। You zero है, हाफ हाफ है, एक्सेलरेशन जी बाई टू है, ten by two, T square two का स्क्वायर है, टू का स्क्वायर टू का स्क्वायर कैंसिल, यह आ जाएगा टेन मीटर। डिस्प्लेसमेंट जो होगा टेन मीटर का होगा। टेंशन इतना है, हमें निकालना है वर्क। वर्क हो जाएगा टी इंटू डिस्प्लेसमेंट, टी है seventy five into ten, seven fifty newton. Force into displacement हमने किया है बच्चा, फोर्स आपके सामने है, डिस्प्लेसमेंट भी आपके सामने है, हमने उन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, वहां से हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। ठीक है मेरे बच्चों, बहुत ही आसान। वर्क डन बाय टेंशन निकालना भी हमने सीख लिया बच्चा। नेक्स्ट आपको निकालना है, ये रहा बच्चा, इसको नोट कर लीजिए, अभी भी टाइम है हमारे पास, कोई जल्दी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है मेरे बच्चों, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चा इस बॉडी को हम यहाँ से यहाँ लेके जा रहे हैं, यहाँ भी यहाँ से यहाँ लेके जा रहे हैं, ठीक है। फोर्स दोनों में लग रहा है 10 न्यूटन 10 न्यूटन का। दोनों केसेस में हमें निकालना है कि कितना कितना वर्क, कितना कितना वर्क होगा, work done by 10 newton force in both the cases, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल फोर्स वाला ही क्वेश्चन है जो मैंने हॉरिजॉन्टल फोर्स वाला कराया था, हाँ यहाँ पे ज्यादा सूट करेगा। तो बताइए बच्चा इसका आंसर क्या होगा। सो बच्चा जिस तरफ फोर्स लगता है उसी तरफ उसने कितना डिस्प्लेसमेंट किया, जिस तरफ फोर्स लगता है उसी तरफ कितना डिस्प्लेसमेंट किया, दोनों केसेस में जो वर्क आएगा वो सेम ही आएगा। वो जाएगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स है 10, डिस्प्लेसमेंट है 5, ये हो जाएगा 50 जूल्स। That's it बच्चा, हो जाएगा 50 जूल्स।
राइट। नेक्स्ट बच्चा, नेक्स्ट हम करने जा रहे हैं वर्क डन बाय स्प्रिंग, ठीक है। अभी तक हमने वर्क डन बाय एमजी सीखा, work done by normal reaction सीखा, वर्क डन बाय टेंशन सीखा। नेक्स्ट हम देखने जा रहे हैं work done by spring. Spring जो होता है, स्प्रिंग का फोर्स वो होता है माइनस के इंटू एक्स, और ये फोर्स क्या है, ये एक वेरिएबल फोर्स है बच्चा, ये एक वेरिएबल फोर्स है। अगर आप एक स्प्रिंग को जो कि अपनी नेचुरल लेंथ पे था, यहां से आपने उसको x से एक्सपेंड कर दिया है, तो कितना स्प्रिंग ने वर्क किया होगा? Work done by spring is equal to integration of F dot D x, ये हो जाएगा बच्चा। एफ जो लग रहा है वो पीछे लग रहा है, तो माइनस के एक्स इंटू डी एक्स हो जाएगा। कहां से कहां, जीरो से लेके एक्स तक, ये हो जाएगा work is equal to minus x d x जो है वो हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू, ये हो जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर। याद रखिएगा बच्चा, वर्क डन बाय स्प्रिंग जो है वो हमेशा माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है, वो हमेशा माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर होगा बच्चा, हमेशा याद रखना है। ठीक है बच्चा, एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि मान लीजिए स्प्रिंग, मान लीजिए स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ है बच्चा, ठीक है, यहां से वो पहले से ही x1 से एक्सपेंडेड था और आपने उसको और एक्सपेंड कर दिया है यहां से यहां x2 तक, ठीक है। यहां से यहां जाने में, यहां से यहां जाने में तो वर्क आपने निकाल लिया है, वो आया था माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर, अभी मैंने बताया, ठीक है। x1 से x2 जाने में कितना वर्क आता है, ये वर्क आएगा हाफ के माइनस, माइनस हाफ के x two square minus x one square, ठीक है। कैसे, कैसे निकाला ये हमने, यहाँ पे हमने इंटीग्रेशन किया था जीरो से एक्स तक बच्चा, वहाँ पे इंटीग्रेशन कर दोगे आप एक्स वन से एक्स टू तक। जब आप एक्स वन से एक्स टू तक करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा। ठीक है, ठीक है मेरे बच्चों, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के ऊपर है। इस क्वेश्चन का बताइए आंसर क्या होगा। पहले से ही वो एक मीटर से स्ट्रेच था, आपने एक मीटर से और स्ट्रेच कर दिया है, आपको बताना है कितना वर्क होगा। ठीक है बच्चों, बताइए कितना होगा, फॉर्मूला ही तो लगाना है। So work done by spring, work done by spring जो हो जाएगा बच्चा माइनस हाफ के एक्स फाइनल, एक्स फाइनल हो जाएगा। पहले से ही ये वन से स्ट्रेच था बच्चा, यहाँ से वन मीटर से स्ट्रेच था, आपने इसको वन से और स्ट्रेच कर दिया है, मतलब कितना टोटल हो गया है टू। ठीक है, इनिशियली वन से स्ट्रेच था, फाइनली टू से स्ट्रेच हो गया है बच्चा। हमें बताना है क्या होगा। ये हो जाएगा x final square minus x initial का स्क्वायर, या फिर x two minus x one, half के टेन है। एक्स टू कितना है बच्चा, एक्स टू जो है वो है टू स्क्वायर minus one square, ये हो जाएगा माइनस हाफ इंटू टेन, ये हो जाएगा four minus one, four minus one होता है थ्री बच्चा, ये हो जाएगा five minus five into three, five three आ जाएगा फिफ्टीन, ये हो जाएगा फिफ्टीन जूल्स। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट बच्चा, relationship between momentum and kinetic energy. देखिए क्या होता है इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप। मोमेंटम पी जो होता है ये होता है मास इनटू वेलोसिटी, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इसके साथ मैं एम मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, एम ही डिवाइड कर रहा हूँ, तो यहाँ से काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा M M M square V square upon two times M, M V का स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा P square upon two M, right बच्चा। यहाँ से मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से मेरे पास काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा। Kinetic energy is equal to P square upon two M. ये रिलेशनशिप है between kinetic energy and momentum बच्चा, it's very important relationship. इस रिलेशनशिप को आपको हमेशा याद रखना है, नोट कर लीजिए।
सो बच्चा इससे एक रिलेशनशिप भी बनता है, the delta K change in K upon K E is equal to, जो हमने एरर्स में पढ़ा था वही मैं बोल रहा हूं, यहां पे आ जाएगा 2 times change in kinetic energy upon kinetic energy is equal to 2 times delta P upon P minus, ये कांस्टेंट हट जाएगा, डेल्टा एम अपॉन एम। ठीक है, मास तो कभी चेंज होता नहीं है बच्चा, तो उसको तो भूल जाओ। बेसिकली काइनेटिक एनर्जी के चेंज में this is the fractional change in kinetic energy, इसके बीच में और इसके बीच में क्या रिलेशनशिप है वो इंपॉर्टेंट है। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जो होगा वो हमेशा ट्वाइस, वो हमेशा 2 टाइम्स होगा चेंज इन मोमेंटम के, ये आपको याद रखना है। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, जैसे ये हमने देखा बच्चों, change in kinetic energy upon kinetic energy is 2 times of change in momentum upon momentum. The momentum of a body is increased by 2%. Momentum of a body को अगर आपने 2% से इंक्रीज कर दिया तो आपको बताना है काइनेटिक एनर्जी में कितना चेंज आएगा बच्चा। ये 2% दिया हुआ है, सो काइनेटिक एनर्जी में change would be 2 into 2%, ये हो जाएगा 4%। तो 4% का चेंज आएगा बच्चा, 4% is your answer. ठीक है, ठीक है। If P is increased by 20% then क्या होगा बच्चा? मैं आपको एक चीज बोलना चाहता हूं कि ये फॉर्मूले आप तभी लगाते हो if changes, if changes are less than 5%, if changes are less than 5%, 5% से अगर कम हो तो ही आप ये चीज करोगे बच्चा, क्योंकि ये अप्रोक्सीमेट रिजल्ट होता है, ये एक्चुअल रिजल्ट नहीं होता है। अगर आपको एक्चुअल रिजल्ट निकालना है तो आप क्या करते हो, अगर आपको एक्चुअल रिजल्ट निकालना है तो देखो जैसे इस क्वेश्चन में ये लेस देन 5% था तो आपने ये फॉर्मूला लगा दिया, लेकिन अगर ये ग्रेटर देन 5% हो जैसे कि 20% है तो आपको एक्चुअली ही ये क्वेश्चन करना पड़ेगा। एक्चुअली कैसे, मैं आपको करके दिखाता हूं। इनिशियल मोमेंटम, इनिशियल मोमेंटम मान लीजिए कुछ P था बच्चा, ठीक है। फाइनल मोमेंटम P का 20% बढ़ गया है, ठीक है, ये हो जाएगा P plus 20% मतलब 20 बाई हंड्रेड इंटू P, ये हो जाएगा P plus P by 5, ये हो जाएगा six P by five, six P by five, ठीक है बच्चों, सिक्स पी बाई फाइव यहां से आंसर आ जाएगा। तो आपने मोमेंटम बढ़ा दिया है, आपको बताना है काइनेटिक एनर्जी में क्या होगा। तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी को आप के मान लीजिए, ठीक है, जो कि था P square upon two M. Kinetic energy final हमें निकालनी है, ये हो जाएगा P final square upon two M, right बच्चा। सो पहले पुट, अ, मोमेंटम P था बच्चा, P को आपने 20% से बढ़ा दिया, 20% बढ़ाने से वो सिक्स पी बाई फाइव हो गया। नई काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी नए मोमेंटम के रिगार्डिंग, मैं नया ये पुट कर देता हूं, ये हो जाएगा सिक्स बाई फाइव पी का square divide by two M.
two M, ये हो जाएगा thirty six upon twenty five P square by two M, P square by two M initial kinetic energy के था। ठीक है बच्चा, काइनेटिक एनर्जी फाइनल जो है वो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल का कितना परसेंट है वो हमें निकालना है, कितना चेंज होगा। तो परसेंटेज चेंज निकालने के लिए हम क्या करेंगे बच्चों, परसेंटेज चेंज निकालने के लिए हम kinetic energy final minus kinetic energy initial, kinetic energy final minus kinetic energy initial upon kinetic energy initial करेंगे। ये हो जाएगा final is thirty six upon twenty five K minus K upon K. यहां से आ जाएगा thirty six minus twenty five, thirty six minus twenty five into hundred भी हो जाएगा। ठीक है, आप इसको सोल्व करोगे तो thirty six minus twenty five, thirty five, thirty six, eleven. इसको सोल्व करो बच्चों जल्दी से, कितना आएगा, के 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 कैंसिल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव फोर्स आएगा और फोर यहाँ पे इलेवन हो जाएगा, तो ये फोर्टी फोर परसेंट आ जाएगा। आप इसको कैलकुलेशन करके देखना बच्चों, you will get forty four. ठीक है मेरे बच्चों, ठीक है मेरे बच्चों। सो मोमेंटम इस तरह से आएगा। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टू परसेंट का चेंज था तो यहाँ पे फोर परसेंट का चेंज आया, फोर परसेंट का ये डबल आया। यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट था, यहाँ पे फोर्टी परसेंट नहीं आया, फोर्टी फोर परसेंट आया, क्योंकि जब बड़े होते हैं, जब बड़े चेंजेस होते हैं तो एरर भी बड़े हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये आंसर करेक्ट होगा बच्चा। ठीक है, ठीक है बच्चों, देखो बच्चों आज हमने काफ़ी चीज़ें कर ली हैं, मैं शुरू से आपको रिवाइज करवा देता हूँ हमने क्या-क्या पढ़ा है। सबसे पहले हमने ग्राफिकली देखा वर्क को कैसे डिफाइन करते हैं। ग्राफिकली एफ एस ग्राफ का जो एरिया होता है वो आपको वर्क देता है। ऊपर वाला एरिया जो होता है वो पॉजिटिव वर्क देता है, नीचे वाला एरिया जो है वो आपको नेगेटिव वर्क देता है। ठीक है बच्चों, उसके बाद हमने वर्क डन बाय वेट सीखा, हमेशा प्लस एम जी एच होगा या फिर माइनस एम जी एच होगा। ठीक है, फिर हमने work done by horizontal force सीखा, जितना फोर्स लगता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कर दो तो आपके पास क्या आ जाता है, उसी डायरेक्शन का डिस्प्लेसमेंट करना होता है। फिर हमने इसके ऊपर काफी सारे क्वेश्चंस किए बच्चों। वर्क डन बाय टेंशन जो है वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। Work done by normal reaction positive, negative, zero तीनों हो सकता है। वर्क डन बाय टेंशन हमने यहाँ पे निकाला बच्चों। फिर मैंने आपको वर्क डन बाय स्प्रिंग बताया। वर्क डन बाय स्प्रिंग जो होता है वो माइनस हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, या फिर अगर आप एक्स इनिशियल से एक्स फाइनल लेके जा रहे हैं या फिर एक्स वन से ओ ओ ओ ओ ओ बच्चा एक्स वन से एक्स टू, इसको थोड़ा सा सही कर लेना, ये एक्स टू है बच्चा, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक टोटल एक्स टू है, ये एक्स वन है, और ये था आपका नेचुरल लेंथ, ये है आपका नेचुरल लेंथ, ठीक है। तो तभी हम ये चीज करेंगे, ठीक है बच्चा, एक्स वन से एक्स टू तक। और यहाँ पे हमने इसके ऊपर क्वेश्चन किया। फिर मैंने आपको मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी के बीच में रिलेशनशिप बताया। मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी के बीच में relationship P square by two M होता है, और पी स्क्वायर में पी मोमेंटम होता है, एम मास होता है। अगर एरर छोटा है, अगर चेंज छोटा है तो ही ये फॉर्मूले लगाएँगे, अगर चेंज बड़ा है तो हमें एक्चुअली मैथ्स लगानी पड़ेगी, तभी हम ये चीजें सोल्व कर पाएँगे। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया होगा आप लोगों को अभी तक तो। नेक्स्ट बच्चा, नेक्स्ट जो हम चीज करने जा रहे हैं वो है वर्क एनर्जी थ्योरम। वर्क जो होता है वो integration of force into F dot D x होता है, राइट बच्चा। एफ को मैं लिख सकता हूँ mass into acceleration into D x, right बच्चा। एक्सेलरेशन को मैं लिख सकता हूँ dv by D T into d x, ठीक है बच्चों। Work is equal to integration of m। इसको मैं dv ही रखता हूँ और ये dt मैं यहाँ ले जाता हूँ। क्या मैं इसको dx by dt लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ बच्चों, बिल्कुल लिख सकता हूँ। dx by dt क्या होता है? ये होता है m, dx by dt velocity v होता है और यहाँ पे ये dv है बच्चों, ठीक है, यहाँ पे ये dv है। Velocity varies from v1 to v2, ठीक है। V dv का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चा? ये होता है v square by two, कहाँ से कहाँ तक? v1 से लेके v2 तक। अब work is equal to half m, half m common, upper limit हो जाएगा v2 square minus lower limit हो जाएगा v1 square, ठीक है। इसको मैं लिख सकता हूँ half m v2 square minus half m v1 square, which is kinetic energy final minus kinetic energy initial. दोबारा से देख लीजिए बच्चा हमने क्या किया। वर्क होता है ये फॉर्मूला हमें पता है, फोर्स को मैंने ma लिख दिया, a को मैंने dv by dt लिख दिया, dt मैं इसके नीचे ले गया तो dx by dt velocity हो गया, तो ये हो गया m v dv हो गया, उसको मैंने इंटीग्रेशन कर दिया तो v dv x dx का इंटीग्रेशन होता है x square by two, v dv का इंटीग्रेशन होगा v square by two, तो v square by two कहाँ से कहाँ, v1 से v2 तक। मैंने उसको, अ, upper limit minus lower limit किया, v2 square minus v1 square, तो ये हो गया final kinetic energy minus initial kinetic energy, ये हो जाएगा kinetic energy final minus kinetic energy initial. यही हमारा वर्क एनर्जी थ्योरम है। Relationship between work and energy, ये क्या बोलता है? ये बोलता है वर्क डन, ये बोलता है work done is equal to change in kinetic energy. ये मैं नए पेज पे इसलिए लिख रहा हूँ बच्चा क्योंकि ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। Work done, work done Is equal to change in kinetic energy. Change in kinetic energy होता है half m v two square minus v one square. ठीक है बच्चों, एक क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने। यहाँ पे 20 मीटर हाइट से एक बॉडी को नीचे थ्रो किया गया है, यहाँ से रिलीज किया गया है, इसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। जब ये नीचे आएगा तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी वो हमें फाइंड करना है। ये टिपिकल बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, प्लीज इस क्वेश्चन को करके दिखाइए। देखिए बच्चों, सबसे पहले हम क्या करेंगे आप याद रखना, work energy theorem we will apply. जब भी हमें टू फाइंड वेलोसिटी, जब भी हमें वेलोसिटी फाइंड करने के लिए बोला जाए, जब भी हमें वेलोसिटी फाइंड करने के लिए बोला जाए, to find velocity we will apply We will apply work energy theorem. मैं वर्क एनर्जी को डब्ल्यू ई थ्योरम बोलूँगा बच्चा, हमेशा याद रखना, ठीक है। और डब्ल्यू ई थ्योरम यही है, यही है W E theorem, work energy theorem. जब भी हमें कोई भी वर्क एनर्जी, जब हमें कोई भी ये बताए, ये पूछे कि वेलोसिटी कितनी है किसी भी क्वेश्चन में, तो हम हमेशा उसके ऊपर वर्क एनर्जी थ्योरम लगाएँगे, ठीक है। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ बच्चा, ये रहा। पहले देखेंगे, अच्छा ये क्वेश्चन है, हाँ, work done is equal to change in kinetic energy half m final velocity square minus initial velocity का स्क्वायर, ठीक है। इसके नीचे क्या फोर्स लग रहा है, एमजी लग रहा है। यहां पे क्या लग रहा होगा, नॉर्मल रिएक्शन। जब ये मूव करता है तो वर्क कौन कौन करेगा, एक तो एमजी वर्क करेगा और एक नॉर्मल रिएक्शन वर्क करेगा। ये दोनों मिलके half m v square minus u square करेंगे, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट, नेक्स्ट पूरी क्लास वर्क एनर्जी थ्योरम के ऊपर होने वाली है, तो आप मिस नहीं कर सकते बच्चा नेक्स्ट क्लास, ठीक है। एमजी का वर्क क्या होता है, एमजीएच, तो ये हो जाएगा एमजीएच। नॉर्मल हमेशा यहां पे परपेंडिकुलर होगा और अगर वो परपेंडिकुलर है तो उसका work zero. Half m v मेरे को निकालना है, यू यहां पे जीरो है, यू यहां पे जीरो है, ठीक है बच्चों। एम से एम कैंसिल, एम से एम कैंसिल, यहां पे आ जाएगा G H is equal to V square by two, यहां से आ जाएगा velocity v square is equal to two g h, यहां से मेरे पास आ जाएगा velocity v is equal to under root of two g h, और यहां से आ जाएगा under root of two g ten है, एच कितना है ट्वेंटी, ये आ जाएगा रूट ऑफ चार सौ जो कि होता है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। आपको ये फॉर्मूला नहीं देखना है, आपको ये देखना है कि हमने ये कैसे अप्लाई किया है, ठीक है। आपको ये अप्लाई करने के लिए आपको वर्क निकालना आना चाहिए, इसीलिए मैंने सबके वर्क आपको सिखाए हैं, एमजी का, नॉर्मल रिएक्शन का, सबका वर्क आपको निकालना आना चाहिए, वो वर्क आपको यहाँ पे पुट करना है और वहां से आंसर आ जाएगा, ठीक है बच्चा। जल्दी से नोट कर लीजिए।
ठीक है बच्चों, तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे। ये था हमारा लेक्चर नंबर कौन सा था, ये टू या था थ्री था, थ्री होगा ना ये, अच्छा ये लेक्चर नंबर टू था। ओके, तो इसके साथ हम डीपीपी नंबर वन करेंगे बच्चा, ठीक है। बाकी के क्वेश्चंस मैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए लाया था, लेकिन वो हम करेंगे। So lecture number DPP number one आपको करनी है बच्चा इसमें, ठीक है। और इसके साथ साथ मैं क्वेश्चंस ऑन वर्क, जितने भी वर्क के ऊपर क्वेश्चंस हैं एक्सरसाइज वन में एंड टू में, वो आपको करने हैं। अभी वर्क एनर्जी थ्योरम के ऊपर क्वेश्चंस मत करना, सिर्फ और सिर्फ वर्क के ऊपर क्वेश्चंस आपको करने हैं, ठीक है बच्चा। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thank you so much, I will see you next time बच्चा, I will see you next time. और तब तक जितना भी हमने पढ़ा है इसको प्लीज रिवाइज करके आना, ठीक है। अम, <clears throat> आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you, bye bye.